जोहार हज़ारीबाग, मैं फैज़ अनवर, आप देख रहे हैं जोहार हज़ारीबाग। हज़ारीबाग के विष्णुपुरी से एक बहुत दुखद घटना सामने आ रही है। डॉक्टर राजकुमार जो काफ़ी अच्छे डॉक्टर माने जाते हैं, जिनका क्लिनिक जो है झील टावर, नवाबगंज के झील टावर में है, लक्ष्मी पेट्रोल पंप के सामने। उन्होंने आज लगभग 12 बजे अपनी दोनों बच्ची को, जो 8 साल की एक बच्ची है, एक 4 साल की बच्ची है, उसको जहर खिला दिया और फिर खुद का भी नस काट लिया। इससे मौके पर दोनों बच्ची की मौत हो गई और उनकी भी मौत हो गई। जब उनकी पत्नी घर आई तो घर में ताला लॉक था। बाहर लोगों को जब बताया तो लोग आए, उनके घर का ताला तोड़ा। ताला तोड़ के जब अंदर गए तो तीनों को फिर हॉस्पिटल ले जाया गया। ये पता चलता है कि इसके पहले, उनकी मौत होने से पहले उनकी पत्नी जो है अपने मायके में थी, जो कुम्हरटोली में है। उसी दौरान अपने जो पत्नी है वो रा, डॉक्टर राजकुमार को फ़ोन कर रही थी, ये फ़ोन नहीं उठा रहे थे क्योंकि उनका वो पत्नी जो है राजकुमार को बुलाना चाह रही थी। अब पत्नी को जब लगा कि ये फ़ोन नहीं उठा रहे हैं तो क्या हो गया, तब वो खुद चल के यहाँ पे आई, विष्णुपुरी, कुमारटोली से विष्णुपुरी आई और आई तब देखी उसने यहाँ पे क्या हो गया है, तब फिर लोगों को हल्ला करके बुलाई यहाँ पे। आपको बता दूँ कि कुछ दिन पहले ही कल मैंने एक स्टोरी डाला था कि छिनताई की घटना हुई और डॉक्टर राजकुमार हमारे जोहार हज़ारीबाग के फॉलोअर भी हैं, कल ही हमारा पोस्ट उन्होंने शेयर भी किया था, आज वो नहीं रहे। पाँच दिन पहले भी एक ऐसा अपनी बेटी के बेटी का वीडियो शेयर किया था और यहाँ जो है लोग उनके बता रहे हैं कि इनकी बेटी जो है पढ़ने में बहुत तेज़ थी और ख़ुद मार्कशीट जब लेके आई तो काफ़ी खुश भी थे। कैसे, क्यों मार दिया दोनों बच्चियों को, क्यों सुसाइड कर लिया या फिर क्यों जो है अपना नस काट लिया, इन सारी जानकारी के लिए पुलिस जो है मौके पर पहुंची और प्राइमा फेसा यही पता चल रहा है कि सुसाइड का मामला ऐसा लग रहा है, खुद से उन्होंने बच्ची को भी जहर दिया और ख़ुद भी नस काट लिया है। लेकिन अभी फॉरेंसिक की टीम आई है, फॉरेंसिक की टीम जो है जांच करेगी क्या पूरा मामला है, ये भी पता चलेगा क्या पहले कुछ चल रहा था, इसके बारे में सारी जानकारी आपको अपडेट करेंगे। लेकिन अभी ब्रेकिंग न्यूज़ हज़ारीबाग में यही है कि एक डॉक्टर ने खुद जो है अपना नस काट लिया और उसके पहले अपनी दोनों बच्ची को, जो एक आठ साल की बच्ची और चार साल की बच्ची है, उसको जहर दिला के दे के मार दिया।